हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं life insurance corporation of India यानी कि LIC के बारे में। कल यहाँ पे LIC ने अपने क्वार्टर टू के नंबर्स शो किए और नंबर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे निकल कर आए हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू टोटली एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तो क्या-क्या सिनारियोज बन सकते हैं इस क्वार्टर टू के नंबर्स के बाद, वो सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे। साथ के साथ आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ बहुत ही ज़्यादा बुलिश नज़र आ रहा है LIC पर। करीबन करीबन यहाँ से 45 से 50% के आसपास के रिटर्न्स एक्सपेक्टेशंस लगाए जा रहे हैं। उसके पीछे के क्या रीजंस हैं, उन सारी चीज़ों पर हम बात करने वाले हैं। वीडियो पूरी देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा सो that आपको टाइमली नोटिफिकेशन और अपडेट्स मिलती रहे। सबसे पहले बात करेंगे LIC के एग्जैक्टली की प्राइसिंग क्या चल रही है। 627 की क्लोजिंग आपको देखने को मिली थी फ्राइडे को, करीबन 1% के आसपास का उछाल आपको शेयर में देखने को मिला था, यानी कोई कोई बहुत बड़ा उछाल तो देखने को नहीं मिला है। और जब से लिस्टिंग हुई है तब से तो आपको सिनेरियो इसका पता ही है। पिछले एक महीने का सिनेरियो अगर हम देखें तो 2.5% के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न्स है, यानी कि पिछले एक महीने में भी कोई बहुत बड़ा यहाँ पे हाँ मूवमेंट तो आया नहीं है। और वहीं अगर हम बात करें पिछले छः महीने में तो 28% से ज़्यादा के नेगेटिव रिटर्न्स हैं, यानी कि जिस अकॉर्डिंग इस कंपनी से एक्सपेक्टेशंस थी वो तो ipo के टाइम पे ही ख़राब हो गई थी, लेकिन उसके बाद चांसेस थे कि LIC एक बाउंस बैक करेगा, लेकिन वो अभी तक आपको देखने को नहीं मिला है। और जो रिटर्न प्रोफाइल है वो अभी तक बिल्कुल भी इम्प्रेसिव नज़र नहीं आई है। इवन छः महीने में तो हालत यहाँ पे ख़राब होती नज़र आई है। तो ये मैंने आपको जस्ट एक आइडिया दे दिया कि हम किस शेयर के बारे में बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो LIC ने अपने क्वार्टर टू के नंबर्स शो किए, जिसमें अगर आप देखोगे तो जो प्रॉफिट है भयंकर मूवमेंट दिखाते हुए नज़र आया। और प्रॉफिट में अगर आप देखोगे तो करीबन करीबन 15,952 करोड़ के आसपास प्रॉफिट पहुंचते हुए नज़र आया, यानी कि एक बहुत बड़ा मूवमेंट प्रॉफिट के अंदर देखने को मिला है। साथ के साथ जो नेट प्रीमियम इनकम है वो सत्ताईस, twenty seven percent year on year basis पे बढ़ते हुए नज़र आई है, यानी कि अगर आप देखोगे तो दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव माहौल क्रिएट करती हैं। डिटेल में बात करें तो यहाँ पे आपको 15,952 करोड़ का जो इस क्वार्टर का नंबर है वो अगर हम सेम क्वार्टर लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं तो वो निकल के आता था, जिससे अगर आप कंपैरिजन करोगे तो 1433 करोड़ ज़्यादा है। यानी कि किसी किसी कंपनी का तो टोटल प्रॉफिट ही इतना होता है, लेकिन इसका हायर साइड पे इतना है। तो आप देख पा रहे हो कि ओवरऑल सिनेरियो कहाँ लाए करता है। वहीं अगर हम बात करें तो यहाँ पे 26 परसेंट से ज़्यादा की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिली है नेट प्रीमियम इनकम में। और अगर आप देखोगे नेट इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट जो है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 10 परसेंट से बढ़ते हुए नज़र आया है। यानी कि अगर आप देखोगे तो चौरासी हज़ार एक सौ चार करोड़ पर नेट इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट पहुँच गया है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं कि इस बार के जो क्वार्टर नंबर्स हैं बेहतरीन हैं। वहीं अगर हम बात करें तो फर्स्ट ईयर प्रीमियम इनकम अगर आप देखोगे तो 11 परसेंट से ज़्यादा की इंक्रीज हुई है। सिंगल प्रीमियम जो है वो बासठ परसेंट, सिक्सटी टू परसेंट से इंक्रीज हुई है। यानी कि हर एक फैक्टर किसी भी इंश्योरेंस कंपनी का जो होता है उसमें तगड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है। वहीं अगर आप देखो जो सॉल्वेंसी रेशियो है जो कि इंश्योरेंस कंपनी के कैश फ्लो को कंपेयर करता है उसके टोटल लाइफ कवर जो वो प्रोवाइड कराएगी उससे, तो वो अगर आप देखोगे तो 1.88 यहाँ पे परसेंट पे लाई करता है। तो ये चीज़ आपको मैंने बता दी। वहीं अगर हम बात करें तो यहाँ पे बताया गया है कि इनके जो ग्रॉस एन पी एज हैं वो यहाँ पे छब्बीस हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ हैं, जो कि एक क्वार्टर पहले छब्बीस हज़ार छः सौ उन्नीस करोड़ थे, यानी कि कम हुए हैं, और एक साल पहले अट्ठाईस हज़ार नौ सौ उनतीस करोड़, यानी कि year on year basis, Y on Y basis और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस, यानी कि क्यू ऑन क्यू बेसिस पे इनके जो जी एन पी है यानी कि ग्रॉस एन पी एस हैं वो कम होते हुए नज़र आए हैं करीबन करीबन 5.60 परसेंट से। तो मैंने अभी तक जितने भी फिगर आपको दिखाए बेहतरीन नज़र आए। आपको सबसे पहले एक और चीज़ बता दूं, कोई कॉर्पोरेट एक्शन नहीं है, यानी कि ना डिविडेंड और ना बोनस। तो यहाँ पे आपको जो LIC है उसके रिजल्ट्स तो बहुत ज़्यादा तगड़े देखने को मिले हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ कि आखिर जो ब्रोकरेज हाउस है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ वो इतनी ज़्यादा बुलिश क्यों नज़र आती है। आप यहाँ पे देखो, multiple competitive moats can drive LIC 47% higher, यानी कि करीबन सैंतालीस परसेंट तक के रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं, ऐसा आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का मानना है। आप यहाँ पर देखोगे डोमेस्टिक ब्रोकरेज हाउस से आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ उन्होंने LIC को कवर किया अपनी रेटिंग में और बाइंग की रेटिंग दी है। और यहाँ पे बताया कि जिस अकॉर्डिंग इंश्योरेंस इंडस्ट्री ग्रो कर रही है और यहाँ पे जो हाई एंट्री बैरियर था वो भी काफ़ी ज़्यादा रेगुलेटरी एनवायरनमेंट को फेवरेबल बनाती है इस टाइम पे। वहीं अगर आप देखोगे तो इन्होंने जो टारगेट रखा है वो रखा है 917 का। जब अगर आप देखोगे तो सत्रह मई को जब ये लिस्टिंग हुई थी उसके हिसाब से। उसके अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पे देखो तो 45 परसेंट करंट मार्केट प्राइस से हायर साइड पे आपको ये देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ें अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली चांसेस नज़र आते हैं कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ तो बहुत ही ज़्यादा बुलिश नज़र आ रही है। इनके अकॉर्डिंग आपको एक टाइप से जो साढ़े नौ सौ के आसपास का प्राइस था ipo का, तो वहीं तक पहुंच जाएगा हाल फिलहाल में। तो ये चीज़ें आप देख के चलोगे तो चीज़ें यहाँ पे पॉजिटिव नज़र आ रही हैं ओवरऑल इंश्योरेंस सेक्टर और एलआईसी के लिए। वहीं अगर आप देखोगे तो एक और खबर है जिसमें मैं आपको बता देता हूँ, board decision soon, LIC to dip into the non par fund to boost the dividend. यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बोर्ड का डिसीजन आ सकता है बहुत जल्दी और नॉन पार फंड में ये मूव कर सकता है, जिससे जो डिविडेंड है वो यहाँ पे काफ़ी हद तक बूस्ट हो सकता है। पूरी डिटेल आप यहाँ पे पढ़ ही पा रहे होगे, लेकिन मैं आपको इसके बारे में तभी बताऊंगा जब इसमें एग्जैक्टली जो डिसीजन है वो आ जाएगा। अभी आ सकता है, एक्सपेक्टेशंस हैं। तो मेरे ख्याल से इस पर्टिकुलर न्यूज़ का कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट तो नहीं पड़ने वाला। जिस न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ने वाला था वो मैंने आपको बता दिया, यानी कि क्वार्टर टू के नंबर्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव, नेट प्रॉफिट, आपको इनकी प्रीमियम इनकम, आपके उनके एनपीएस, सब चीज़ में अच्छे खासे सिनेरियोज देखने को मिले। फिर मैंने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट को कवर किया है जिसमें उन्होंने टारगेट के साथ साथ अपना व्यू पॉइंट बताया है कि आखिर उनका जो व्यू पॉइंट है वो क्यों है और जो टारगेट है वो क्यों इतने रखे गए हैं। अभी भी आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हो। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, काम की लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, सो that यहाँ से मुझे भी आगे मोटिवेशन मिले। धन्यवाद।